इस बार सर्दी का मौसम लंबे समय तक शुष्क रहने के कारण फसलों के ऊपर बुरा असर पड़ा है। कृषि विभाग का अनुमान है कि हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा में शुष्क मौसम से सबसे ज़्यादा गेहूं की फसल प्रभावित हुई है। इससे गेहूं के उत्पादन में लगभग पाँच से सात फीसद की गिरावट आ सकती है। आपको बता दें कि कांगड़ा जिले में गेहूं की खेती इक्यानवे हजार हेक्टेयर में फैली हुई है। अनुमान है कि चार से पाँच हजार हेक्टेयर क्षेत्र सूखे से गंभीर रूप से प्रभावित होगा, जहां उत्पादन में गिरावट देखी जा सकती है। बारिश की कमी के बीच जनवरी के दौरान कांगड़ा जिले के किसानों की रबी फसल को लेकर चिंताएं बढ़ गई हैं, क्योंकि कई क्षेत्र वर्षा आधारित हैं। वहीं बीते जनवरी महीने में खबर सामने आई थी कि इस साल हिमाचल प्रदेश में किसानों को लंबे समय तक सूखे का सामना करना पड़ा है। सर्दी के मौसम में कम बारिश और कम बर्फबारी होने से रबी और बागवानी फसलों की खेती करने वाले किसानों की चिंताएं बढ़ गई हैं। किसानों का कहना है कि अगर आने वाले दिनों में पर्याप्त मात्रा में बारिश और बर्फबारी नहीं होती तो फसलों को नुकसान पहुंच सकता है, जिससे उत्पादन प्रभावित हो सकता है। फिलहाल गेहूं की फसल का उत्पादन प्रभावित होना तय है। Bureau report, market times TV.